Good morning everyone, Power Mind Institute के प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत करता हूं। मैं हर्षवर्धन सिंह और आज की सुबह आठ बजे की Current Affairs की क्लास में आपका स्वागत है। Current Affairs की क्लास में हम रोज़ टॉपिक्स को डिटेल में डिस्कस करते हैं और उनसे जुड़े हुए सभी पहलुओं को समझने की कोशिश करते हैं। ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी या सभी चीज़ जो करंट में चल रही हो उससे हम जो है वो टॉपिक्स को लिंक करते हैं और उनके अंडरस्टैंडिंग बनाते हैं। इस अप्रोच के माध्यम से आपको एग्ज़ाम के हर एग्ज़ाम के हिसाब से तैयारी करने का मौका मिलता है और आप कोई भी एग्ज़ाम दें, चाहे वो यूपीएससी में सीडीएस, असिस्टेंट कमांडेंट के एग्ज़ाम हो, एनडीए के पेपर हो, या फिर आप किसी भी तरीके के स्टेट पीसीएस के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट गवर्नमेंट और सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, हर तरीके के पेपर के लिए आपके लिए इस क्लास में बेस्ट Current Affairs का जो है वो मॉड्यूल तैयार किया जाता है और आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश की जाती है। हम हर न्यूज़ को जो है वो बहुत अच्छे से एनालाइज करते हैं और उस पर बेस्ट अप्रोच लेते हुए क्लास को बढ़ाते हैं। अब मैं आज 23 अक्टूबर की क्लास में आपका स्वागत करता हूं। एवरीवन गुड मॉर्निंग, ठीक है। एंड चलिए शुरू करते हैं 23 अक्टूबर के Current Affairs की क्लास। एग्जाम में यही आएगा, ठीक है। तो Current Affairs with me Harshvardhan Singh. आज आपके लिए पहला सवाल आया है, इंडिजीनियसली डेवलप्ड नाग मिसाइल, ये किस तरीके की मिसाइल है, ये क्या है, ठीक है। स्वदेशी रूप से विकसित जो है वो नाग मिसाइल किस तरीके की मिसाइल है? एंटी सबमरीन मिसाइल है, यानी कि एंटी पनडुब्बी, टैंक रोधक एंटी टैंक मिसाइल है, न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है, परमाणु सक्षम मिसाइल है, या एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल है। कल डीआरडीओ के द्वारा नाग मिसाइल का जो है वो सफल परीक्षण फिर से किया गया। डीआरडीओ भारत की एक प्रमुख संस्था है जो कि हमारे देश के अंदर हमारे देश के अंदर जो भी मिसाइल टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट वगैरह होता है, इन सब चीज़ों से आ, जुड़ा हुआ काम देखती है। मुख्य तौर से डीआरडीओ डिफेंस मिनिस्ट्री के अंदर या रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आती है। रक्षा मंत्रालय का जो है वो क्षेत्र है डीआरडीओ, और इसके अंतर्गत ये नाग मिसाइल का जो है वो सफल परीक्षण किया गया। बताइए नाग मिसाइल किस तरीके की मिसाइल है? ये कल न्यूज़ में था। हम कभी भी पुरानी न्यूज़ या पुरानी चीज़ों को नहीं डिस्कस करते हैं, हम जो दो तीन दिन में ही करंट में रहा है उन्हीं टॉपिक्स को डिस्कस करते हैं। करंट मतलब करंट, और इसी क्लास का इस क्लास क्लास की ये खास विशेषता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो सभी स्टूडेंट्स जो रेगुलरली हमसे जुड़ रहे हैं उन सभी स्टूडेंट्स का फिर से स्वागत करता हूँ। गुड मॉर्निंग एवरीवन, एंड चलिए जवाब दीजिए, बताइए कि नाग मिसाइल जो है वो किस प्रकार की मिसाइल है? एंटी टैंक मिसाइल है या एंटी सबमरीन है, न्यूक्लियर कैपेबल है, एंटी एयरक्राफ्ट है? आंसर्स आने लग गए हमारे पास में स्टूडेंट्स के। बताइए स्टूडेंट्स कि ये जो है वो किस तरीके की मिसाइल है।
जैसे मैंने बताया कल ही इसका सफल परीक्षण किया गया है और इसने जो है वो सफलता प्राप्त की है। भारत के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जो है वो ये मिसाइल है। मैं बताऊंगा इसका इतिहास भी आप लोगों को, तब तक आप लोग इसका आंसर बताइए मुझे कि क्या इसका आंसर है। चलिए ओके, आंसर है बी, बिल्कुल सही है जो स्टूडेंट्स बी आंसर बता रहे हैं। एंटी टैंक मिसाइल जो है वो ये है, ठीक है, Nag missile anti tank missile. अब इसी से जुड़ा हुआ एक और नाम ध्यान रख लीजिएगा, अगर आपसे हेलीना मिसाइल पूछ ले, ठीक है, हेलीना अगर मिसाइल पूछ ले तो ये दो शब्दों से मिलकर बना है, हेलीकॉप्टर यानी कि हेलीकॉप्टर वर्जन या हेलीकॉप्टर जो संस्करण है नाग मिसाइल का ही, नाग मिसाइल का ही हेलीकॉप्टर वर्जन जो है उसका नाम दिया गया है हेलीना। हेलीकॉप्टर वर्जन जो है उसको हेलीना कहा जा रहा है, तो ये बात भी ध्यान रख लीजिएगा। तो हेलीना अगर नाम भी पूछ ले तो वो भी क्या है, एंटी टैंक मिसाइल है, बट वो हेलीकॉप्टर से लॉन्च की जाती है। हेलीकॉप्टर और नाग ध्यान रखिएगा। ये एक एंटी टैंक मिसाइल है, third generation anti tank missile है, third generation anti tank missile है, जिसमें forget fire and forget facility, यानी कि एक बार आप लक्ष्य को साध कर दाग दीजिए, उसके बाद वो लक्ष्य को हिट करेगा ही करेगा, और ये इसकी खास बात है। अभी हाल ही में भारतीय सेना के पास में जो एंटी टैंक मिसाइल है उनकी बहुत ज़्यादा शॉर्टेज हो गई थी, इस वजह से भारतीय सेनाओं को एक स्पाइक मिसाइल जो है वो खरीदनी पड़ गई थी। स्पाइक मिसाइल का नाम भी ध्यान रख सकते हैं, ये थोड़े दिन पहले ईरान से खरीदी गई है। स्पाइक मिसाइल जो है वो, सॉरी ईरान बोल रहा हूँ मैं, सॉरी इसराइल से खरीदी गई है, माय मिस्टेक, ठीक है, सॉरी इजराइल, ठीक है, इजराइल जो देश है, इजराइल देश से जो है वो इसको खरीदा गया है स्पाइक मिसाइल को, ध्यान रख लीजिएगा। और ये भी एक एंटी टैंक मिसाइल है, तो ये न्यूज़ में रहा। इसी से जुड़ा हुआ एक और चीज़ जो हमें पता होनी चाहिए वो क्या है, डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ पर है बताइए। डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ पर है, इसका आंसर भी बताइए सभी स्टूडेंट्स। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, सभी स्टूडेंट्स को ये पता होना चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन जो न्यूज़ में चलते हैं उनके मुख्यालय वगैरह कहाँ पर रहते हैं, ये भी हमारे लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है। बताइए डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। एक्चुअली डीआरडीओ बहुत ही महत्वपूर्ण संस्था है, जैसा मैंने अभी आपको बताया कि हमारे जो है वो प्रमुख तरीके से जो भी मिसाइल वगैरह टेक्नोलॉजी वगैरह पे काम करने वाला संस्था है वो डीआरडीओ है, चाहे वो अग्नि मिसाइल हो, चाहे वो पृथ्वी मिसाइल हो, जिनके अभी हाल ही में परीक्षण होते रहे हैं, सभी मिसाइल जो हैं उन सब का प्रोडक्शन डीआरडीओ करता है। डीआरडीओ का मुख्यालय, ठीक है, आंसर बताइए। बिल्कुल बहुत सारे स्टूडेंट्स के आंसर आ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, शाबाश, आप लोगों को बिल्कुल पता है, शाबाश, अच्छी बात है। ध्यान रखिएगा डीआरडीओ का मुख्यालय दिल्ली के अंदर है, बिल्कुल सही है आप लोग, ए आंसर देने वाले स्टूडेंट सभी सही हैं, ठीक है।
दिल्ली है इसका मुख्यालय। बेंगलुरु में इसरो का मुख्यालय, ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, बेंगलुरु में जो है वो इसरो का मुख्यालय है, इसरो का मुख्यालय है यहाँ पर, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अभी वर्तमान में डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं डॉक्टर सतीश रेड्डी, ठीक है, डॉक्टर सतीश रेड्डी, डॉक्टर सतीश रेड्डी जो हैं वो वर्तमान में डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं, ध्यान रखिएगा। और डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी, 1958 के अंदर हुई थी, 1958 के अंदर डीआरडीओ की स्थापना हुई थी। ये भी एक इंफॉर्मेशन है जो आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली इंफॉर्मेशन है, प्लीज़ इसको भी याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ रहे हैं हम, आगे बात कर रहे हैं राज्य चुनाव आयोग यानी कि स्टेट इलेक्शन कमीशन की। ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत जो है वो बनाया गया है? State election commission is created under which article of the constitution? राज्य चुनाव आयोग जो है, जो कि राज्यों के चुनाव कराने के जो है वो काम में आता है, या फिर राज्यों के चुनाव कराना इसका जो है वो जिम्मेदारी है। तो राज्यों के चुनाव से आप क्या समझते हैं? इसका तात्पर्य ये है कि राज्य में जो पंचायत स्तर के या नगर पालिका, नगर निकाय जो होते हैं उनके स्तर के, ठीक है। इसरो के अध्यक्ष हैं पीयूष, इसरो के अध्यक्ष हैं अभी डॉक्टर के सिवान, ठीक है, डॉक्टर के सिवान जो हैं वो अध्यक्ष हैं इसरो के। अच्छा, स्टेट इलेक्शन कमीशन जो है उसको किस संविधान के अनुच्छेद के तहत बनाया गया है? संविधान अनुच्छेद के तहत बनाया गया है, बताइए। इन दोनों का काम जो है वो, इन दोनों का फर्क जो है वो मैं आप दोनों को समझा, आप लोगों को समझा देता हूँ थोड़ा सा किस तरीके से होता है। देखिए, राज्य निर्वाचन आयोग जो है उसका मुख्य काम होता है पंचायतों के चुनाव कराना या नगर निकाय के चुनाव करवाना। वहीं दूसरी तरफ जो है वो जो मुख्य चुनाव आयोग होता है या केंद्रीय चुनाव आयोग होता है, केंद्रीय चुनाव आयोग का काम होता है हमारे देश के अंदर पूरे जो संविधान के मुख्य तौर से शुरुआती ढांचे के अंदर बने हुए जो संस्था थे, संसद है, राष्ट्रपति के चुनाव है, उपराष्ट्रपति के चुनाव है, राज्यसभा, विधानसभा और लोकसभा के चुनाव, विधानसभा के भी ध्यान रखिएगा, विधानसभा के भी केंद्रीय चुनाव आयोग इलेक्शन करवाता है। वहीं ये जो राज्य चुनाव आयोग होते हैं, राज्य चुनाव आयोग का काम होता है जो अस, असेंबली इलेक्शन के नीचे के स्तर के, यानी कि जो विधानसभाओं के अलावा जो चुनाव होते हैं राज्यों के अंदर, यानी कि नगर पालिका, नगर निगम, नगर निकाय जो भी होते हैं, म्युनिसिपैलिटीज जो भी होती हैं, और फिर उसके बाद में आखिर में पंचायतों के भी। तो बिल्कुल सही है आप सभी स्टूडेंट्स जो हैं, बी आंसर है आपका आर्टिकल 243। असल में ये क्यों न्यूज में आया है? क्योंकि कल स्टेट इलेक्शन कमीशन बिहार का जो राज्य चुनाव आयोग है, इन्होंने बिहार सरकार के खिलाफ जो है, बिहार सरकार के खिलाफ जो है वो हाई कोर्ट में एक रिट दायर की है या फिर एक याचिका दायर की है और उनने कहा है कि ये हमें पैसा नहीं दे रहे हैं और हमारे मांगने पर या जब भी चुनाव आयोग को, राज्य चुनाव आयोग को पैसे की ज़रूरत होगी तो वो पैसा जो है वो जारी करें ताकि हम जो है वो अपना कार्य पूरा ढंग से कर सकें। क्योंकि अभी बिहार के अंदर चुनाव चल रहे हैं, इस वजह से ये आज की तारीख में न्यूज़ में बना है। अब जैसा मैंने आपको समझाया कि केंद्रीय चुनाव आयोग का जो है वो काम होता है कि वो केंद्र के यानी कि संसद के, ठीक है, संसद के सभी दोनों सत्रों के चुनाव, ठीक है, संसद के अंदर जो दोनों सदन होते हैं, चाहे वो लोकसभा हो चाहे वो राज्यसभा हो, दोनों के चुनाव करवाना है। उसके अलावा विधान परिषद के या विधान जो मंडल होता है उसके चुनाव जो है वो कराने का काम करता है। विधान मंडल के भी चुनाव जो है वो केंद्रीय आयोग कराता है। वहीं इससे निचला जो तीसरा स्तर है हमारे देश में, जिसको पंचायत व्यवस्था कहा जाता है या लोकल सेल्फ गवर्नमेंट कहते हैं हम, स्वायत्त सरकार कहते हैं, पंचायतों के चुनाव और नगर निगम के, नगर निकाय के चुनाव जो हैं, ये दोनों तरीके के चुनाव जो है वो राज्य चुनाव आयोग करवाता है, ध्यान रखिएगा। और हर राज्य चुनाव आयोग का अध्यक्ष अलग होता है, उसको कभी आपको याद नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ स्टेट स्पेसिफिक एग्जाम में आने के चांसेस हैं। पर केंद्रीय चुनाव आयोग का नाम ध्यान रखिएगा। मुख्य चुनाव आयुक्त जो हैं केंद्र के अभी हैं सुनील अरोड़ा साहब, ध्यान रखिएगा नाम सुनील अरोड़ा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले पे आ गए हम, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए हम। बताइए, India's first sea plane service will be started in which state? Bharat की पहली समुद्री प्लेन सेवा किस राज्य में शुरू की जाएगी? किस राज्य में ये सेवा शुरू की जा रही है? सी प्लेन भी जो है वो एक बहुत महत्वपूर्ण क्षेत्र है जिसको अब भारत सरकार बढ़ावा देने की ओर है। हमारे देश के अंदर अभी तक सी प्लेन सेवा जो है वो शुरू नहीं है या चालू नहीं की गई है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये इमेज है एक सी प्लेन की। सी प्लेन कुछ इस तरीके से दिखाई देता है जो कि पानी में उतरने की क्षमता रखता है। थोड़े दिन पहले ये न्यूज़ में रहा था जब श्री नरेंद्र मोदी जो हमारे प्रधानमंत्री जी हैं उन्होंने इसकी यात्रा भी करी थी और तब ये उस टाइम पे सुर्खियों में आया था कि सी प्लेन सर्विस जो है वो अब भारत में शुरू की जाएगी। कुछ एक जगहों पर इसको निजी क्षेत्र के हाथ में दिया हुआ है, पर अब इसको एक औपचारिक सेवा की तरह पे शुरू करने की पूरी योजना भारत सरकार ने बना ली है। ये प्रमोशन भी करता है, टूरिज्म का भी प्रमोशन होता है इसमें, और ये टूरिज्म की भी बात करता है, इसमें टूरिज्म को बढ़ावा देने की भी बात होती है। तो बताइए किस राज्य के माध्यम से या किस राज्य में सबसे पहली सी प्लेन सेवा, ठीक है, सी प्लेन ऐसे प्लेन होते हैं जो पानी पे उतर सकते हैं, पानी पे उतरने की क्षमता रखते हैं, ऐसे प्लेन, ठीक है। तो आप मुझे बताइए कि कौन से राज्य के अंदर शुरू की जाएगी। आंसर आ रहे हैं हमारे पास में काफ़ी स्टूडेंट्स के, बट स्टूडेंट्स बताओ, और भी स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट करिए, बताइए कि इसका आंसर क्या होगा।
मैं आप लोगों के आंसर्स का इंतज़ार कर रहा हूँ। काफ़ी स्टूडेंट्स के आंसर आ रहे हैं। रोचक है ये बात कि आप लोगों में से मिक्स आंसर आ रहे हैं। जब मिक्स आंसर आते हैं तब अच्छा लगता है, क्योंकि ऐसा लगता है कि आज हमें कुछ नया सीखने को मिलेगा, है ना, तो हमारे लिए बहुत बेनिफिट है। चलिए इसी के साथ मैं आप लोगों को एक अनाउंसमेंट भी करना चाहूँगा। अनाउंसमेंट ये है कि 31 अक्टूबर यानी कि नेक्स्ट सैटरडे, 31 अक्टूबर यानी कि नेक्स्ट शनिवार को एक मैराथन क्लास होगी, तीन घंटे की क्लास होगी, जिसके अंदर अक्टूबर महीने के सारे Current Affairs को जो है वो डिस्कस करेंगे हम। क्वेश्चन बेस्ड फॉर्मेट में हम 100 क्वेश्चन जो हैं वो डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर पूरे अक्टूबर महीने के जो Current Affairs रहे हैं उनको डिस्कस किया जाएगा। इकतीस अक्टूबर तारीख मार्क कर लीजिएगा, ध्यान रखिएगा, इकतीस अक्टूबर को Current Affairs पूरे महीने के क्लासेस जो है वो उसके अंदर कराएंगे अपन। और उसमें जो है वो अपने फ्रेंड्स को बताइए, सबको बताइए, और इकतीस अक्टूबर को आ जाइएगा। हमारी क्लास का टाइमिंग हम जो है वो रखेंगे, अनाउंस कर दिया जाएगा, बट इकतीस तारीख फिक्स है और इकतीस तारीख को पूरे महीने के Current Affairs कराए जाएंगे। वहीं दूसरी तरफ थोड़े दिन बाद जब या तो अगले महीने के यानी कि इकतीस तारीख के बाद में उससे शनिवार एक या दो शनिवार के अंदर अंदर उससे पहले के महीनों को यानी कि सितंबर के महीने को कवर किया जाएगा Current Affairs के माध्यम से या Current Affairs के क्वेश्चंस के माध्यम से। इस तरीके से स्पेशल क्लासेस हम लाएंगे ताकि आपके प्रीवियस मंथ्स के करंट अफेयर भी जो है वो कवर होते रहें और हमारा रिवीजन भी होता रहे, प्रैक्टिस भी होती रहे और हमारा बेनिफिट भी होता रहे, है ना। तो हम सभी टॉपिक्स को जो है पिछले महीनों में रहे उनको न्यूज़ में रहें। चलिए, बिल्कुल सही है स्टूडेंट्स जिन्होंने गुजरात आंसर दिया। कुछ स्टूडेंट्स ने जो है वो गुजरात आंसर नहीं है, केरल बताया, बट वो गलत है। इसका आंसर जो है वो गुजरात है। अब ध्यान रखिएगा ये कहाँ से कहाँ तक है। ये अहमदाबाद जो शहर है, ठीक है, अहमदाबाद जो शहर है, अहमदाबाद शहर से लेकर स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, ठीक है, statue of unity, statue of unity जो जगह है, कहाँ, किन की मूर्ति है? सरदार पटेल साहब की मूर्ति है। सरदार पटेल साहब की जो मूर्ति है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति, वहां तक जाएगा ये स्टैच्यू ऑफ यूनिटी। तो इन दोनों जगहों के बीच में इस प्लेन सेवा को जो है वो चालू किया गया है। अब मुझे बताइएगा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो है वो कहाँ स्थित है? स्टैच्यू ऑफ यूनिटी किस बांध पर स्थित है? नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया आप लोगों के लिए, मैं इसी से जुड़ा हुआ जो चीज पूछना चाहूंगा वो ये बताइए, statue of unity is located which near which dam? किस बांध के किनारे पर ये जो जगह है वो सिचुएटेड है? इसके बाद हम इसको मैप पे भी देखेंगे, हम देखेंगे कि ये जगह कहाँ पर है, क्योंकि मैप देखना बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है। Current Affairs का फायदा उठाना है हमें तो मैप तो देखना ही चाहिए, मैप से ही क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार। तो अगर आपने जगह देखी हो, मैप देखे हो, लोकेशन देखे हो, तो आपको क्वेश्चन करने में आसानी होती है। कई क्वेश्चन हंसते खेलते इसी वजह से हो जाते हैं क्योंकि हमने मैप देखा है। चलिए बताइए, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी किस बांध के पास स्थित है? स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो है उसका निर्माण किस बांध के किनारे या किसके साथ में किया गया है?
बताइए बताइए। चलिए, जो लोग आंसर दे रहे हैं एक काम और करिए, इसमें मुझे नदी भी बताइए, इसमें नदी भी बताइए साथ ही साथ, ठीक है। डैम का आंसर तो आप लोग बता ही रहे हैं, साथ ही साथ नदी बताइए, इंटरेस्टिंग हो जाएगा, मजा आएगा, है ना। तो कौन सी नदी है जिसके किनारे ये बांध है और किसके किनारे ये स्टैच्यू ऑफ यूनिटी विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति जो है उसको स्थापित किया गया है। सरदार पटेल के सम्मान में ये मूर्ति स्थापित की गई है जो गुजरात राज्य थे और अभी हाल ही के अंदर ये बहुत ज़्यादा सुर्खियों में भी रहा है जब से इस मूर्ति का निर्माण हुआ है। अभी मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन देता हूँ, आने वाली 31 अक्टूबर को जो है वो सरदार पटेल का जन्म दिवस या जन्म शताब्दी होती है या जन्म की तारीख होती है जिसको जयंती के तौर पे मनाया जाता है और इसको नेशनल यूनिटी डे मनाया जाता है। ध्यान रखिएगा, अभी आने ही वाली है 31 तारीख है ना, बिल्कुल सही है, वेरी नाइस एवरी स्टूडेंट, सभी लोगों ने जो आंसर दिए हैं वो लगभग सभी ने सही दिए हैं। इसका आंसर है सरदार सरोवर बांध, बिल्कुल सही, नाम भी सरदार पटेल के नाम से ही है, सरदार सरोवर बांध। ये कहाँ पर स्थित है? ये नर्मदा नदी पर स्थित है, बिल्कुल सही है आप लोग, नर्मदा नदी पर है ये, ठीक है, नर्मदा नदी जो है इस पर है और ये बहुत इंपॉर्टेंट नदी है, गुजरात के अंदर से होकर बहती है। चलिए अब मैं आपको जो है वो आ, मैप दिखा देता हूँ, सॉरी थोड़ा सा इसमें मेरे को एक मिनट दे दीजिएगा। ओके, तो यहाँ पर हम जा रहे हैं वापस, कल मैप के अंदर गुजरात देखेंगे हम आज की तारीख में और देखेंगे कि ये जो है वो नर्मदा नदी और क्या है इसका क्षेत्र, कहाँ से बहती है, क्या है। नर्मदा नदी जो है वो इधर अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है मध्य प्रदेश के अंदर, मैकाल पर्वत श्रृंखला जो है वहाँ से निकलती है और फिर वो पूर्व की ओर, सॉरी पश्चिम की ओर यानी कि वेस्ट की ओर बहना चालू करती है। ये नदी नर्मदा नदी है, ठीक है, जिसका क्षेत्र यहाँ से है कुछ इस तरीके से इधर से निकलती है एमपी छत्तीसगढ़ बॉर्डर के पास में से और इधर की तरफ में से बहती हुई यहाँ पर गिरती है। अब इसके अंदर ही यहीं पर वडोदरा के पास में, गुजरात वडोदरा के पास में इधर इस क्षेत्र के अंदर हम जूम करेंगे तो हमें जो है वो ये नर्मदा नदी पर एक बांध देखने को मिलेगा, यहाँ पर है, ठीक है, सरदार सरोवर डैम है ये। ये पूरा पानी जो भरा हुआ देख पा रहे हैं आप यहाँ पर देख पाएंगे, तो ये वाला इस एरिया में भरा हुआ है, ये ही जो है वो हमारा ये बांध है, सरदार सरोवर डैम के नाम से लिखा हुआ भी दिख रहा पा रहा होगा आप लोगों को यहाँ पर। ये नर्मदा नदी पर है, ध्यान रखिएगा, नर्मदा नदी पर है ये, और स्टैच्यू ऑफ यूनिटी यहीं पर बना है। ये नदी का पानी या इस डैम का स्तर जब बढ़ाया गया था, बहुत सारे लोगों ने प्रदर्शन भी किया था, क्योंकि इसके पीछे देखेंगे आप, इसकी थोड़ी सी भौगोलिक स्थिति को देखेंगे तो ये डैम का जो पानी है या इस बांध का पानी जो है वो इसका भराव क्षेत्र सिर्फ गुजरात में नहीं है, ये बहुत पीछे तक पानी भर जाता है, क्योंकि ये एरिया जो है वो काफी समतल एरिया है। तो जब यहाँ पे पानी भरना चालू हुआ तो उसका प्रभाव पीछे तक यहाँ तक देखने को मिल रहा है। इसी वजह से आप देखेंगे कि यहाँ पर इस एरिया के अंदर भी आसपास के क्षेत्र में पानी जो है वो एक तरीके से घुस गया है। क्यों घुस गया है? क्योंकि यहाँ पर जो है वो इस पानी का स्तर बढ़ने की वजह से यहाँ तक भी प्रभाव देखने को मिल रहा है।
यानी कि पिछले राज्य मध्य प्रदेश के अंदर के लोग भी प्रभावित हुए और बहुत सारे लोगों के गांव जो है वो इस परियोजना के अंतर्गत डूब गए थे, जिसकी वजह से वो जल समाधि लेने की कोशिश जो है वो यहाँ पर कर रहे थे। ये न्यूज में था। अक्सर ये भी क्वेश्चन आ जाता है कि नर्मदा नदी जो है वो, या इनमें से कौन सी नदी जो है वो पूर्व से पश्चिम की ओर ईस्ट टू वेस्ट बहती है, है ना। ईस्ट टू वेस्ट बहने वाली नदियों का नाम भी पूछ लिया जाता है। तो यहाँ पर दो नदियों का नाम ध्यान रखिएगा, एक नर्मदा और दूसरी तापी है। इसी के दक्षिण की ओर में तापी नदी है, ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे लिखा हुआ है तापी। तो इस तरीके से ये दोनों नदियां जो है वो न्यूज में रहने वाली नदियां हैं, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। सरदार सरोवर बांध, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी 31 अक्टूबर फिर आएगी, तब भी हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। आगे बढ़ रहा हूं मैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर आया हूं आपके लिए। Which satellite sent by NASA has successfully collected samples from an asteroid? NASA द्वारा भेजे गए किस उपग्रह ने एक उल्का से सफलतापूर्वक नमूने एकत्रित कर लिए हैं? देखिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट है और साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे हमें बात करनी आवश्यक होती है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे बात करना आवश्यक होता है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं और अभी हाल ही के अंदर जो भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी में डेवलपमेंट हुआ है, जो भी विकास हुआ है science and science and technology में, जो न्यूज़ में रहा हो, उसको लेकर आपके पास में इंफॉर्मेशन तो होनी ही चाहिए। मैं आपको इसको भी समझाऊंगा कि ये किस उपग्रह के बात हो रही है, ये सॉरी किस जो एस्ट्रॉयड है उसकी बात हो रही है और यहाँ पर क्या सफलता इसमें पाई गई है। पर आप मुझे तब तक आंसर बताइए कि किस किस उपग्रह ने या किस सैटेलाइट ने जो है वो किस उल्का पे या एक उल्का पे से जब सैंपल इकट्ठे किए हैं तो वो कौन सा है, आंसर क्या है? क्या ए है इनसाइट्स मिशन है, क्या आर्टेमिस है, या होप है, या फिर ओसाइरस रेक्स है? क्या नाम है इसका बताइए। स्टूडेंट्स के आंसर आ रहे हैं हमारे पास में, शाबाश, वेरी नाइस, बहुत बहुत शुक्रिया आप ही सभी का जो पार्टिसिपेट करते हैं स्टूडेंट्स। पार्टिसिपेट करने वाले स्टूडेंट्स को ही एक्चुअली सबसे ज़्यादा बेनिफिट हो, क्योंकि मज़ा उन्हीं को आ रहा है, उनका ही एंगेजमेंट जो है वो सबसे ज़्यादा है, उन्हीं को जो है वो एक चाव है, उनको एक इंटरेस्ट बना हुआ है कि हाँ यार मैं आंसर पहले करूंगा, है ना। यही प्रतिस्पर्धा जो हेल्दी कंपटीशन जिसको बोलते हैं वो है, है ना, और वो ही आपको आगे लेकर जाएगा। आप जल्दी जल्दी आंसर करने की कोशिश कीजिए ताकि आपको दूसरे का आंसर देख के हिंट लगने से पहले आपको पहले ये चेक हो जाए कि हाँ नहीं मेरा आंसर क्या था, मैं अपना आंसर तो डाल दूं, उसके बाद मैं सोचूंगा कि बाकियों ने क्या आंसर किया। इससे ये होता है कि हाँ यार कम से कम जल्दी से जल्दी मेरी टाइमिंग सुधरेगी, जब मैं एग्जाम देने भी जाऊंगा तो जल्दी से जल्दी आंसर करने की एक फितरत, एक टेंडेंसी बन जाएगी मेरे अंदर और मेरे को सोचने में कम टाइम लगेगा। इस तरीके की टेंडेंसी डेवलप करिए, क्लास का फायदा उठाइए, मैक्सिमम फायदा उठाने के लिए आप ऐसा कर सकते हैं।
तो आंसर आ गए हैं हमारे पास में काफी स्टूडेंट्स के, और इसका आंसर है डी। बहुत सारे स्टूडेंट सही हैं इसके अंदर। ओसाइरस रेक्स जो है वो इसका आंसर है। ओसाइरस रेक्स जो है वो कल न्यूज में रहा, क्योंकि कल बेनू नाम से, ध्यान रखिएगा, बेनू नाम से जो है वो एक उल्का है जो कि पृथ्वी और जो शुक्र ग्रह है इसके आसपास की कक्षा के अंदर सूर्य का चक्कर लगाता है। बेनू नाम से उपग्रह है, बेनू नाम से एक एस्ट्रॉइड है, ठीक है। बेनू नाम से जो उपग्रह है या फिर एक उल्का है, उल्का पत्थर है एक तरीके का छोटा सा, और ये जो है वो वीनस यानी कि शुक्र ग्रह के आसपास की कक्षा के अंदर ही सूरज का चक्कर लगा रहा है। अब इस मिशन का उद्देश्य था कि उस उल्का के ऊपर एक उपग्रह ओसाइरस रेक्स जो उपग्रह है इसको भेजा जाएगा और ये उपग्रह उस उल्का के ऊपर पहुंचेगा और वहां पर टकराएगा, और उसके माध्यम से, उसकी माध्यम से इसमें जो रोबोट होगा या इसके अंदर जो एक रोबोटिक आर्म होगा, हाथ होगा, वो उसमें से सैंपल वगैरह इकट्ठे करेगा, उसको एक पैकेट में पैक करेगा और वो वापस पृथ्वी की ओर भेज देगा। बड़ी तरक्की देखी जा सकती है नासा की ओर से इस तरीके के अभियान में, जिसमें एक जो दूसरा ग्रह है या दूसरा उपग्रह है उस पे जो चीजें मिल रही है, जो तत्व मिल रहे हैं, उनको खोज करने के लिए, उन पे जांच करने के लिए जो है वो एक मिशन भेजा गया है। और ये नासा का इस तरीके का पहला मिशन है। हालांकि ध्यान रखिएगा, पृथ्वी पे यानी कि दूसरे ग्रह, दूसरे देशों के द्वारा ऐसा मिशन पहले हुआ हुआ है। ध्यान रखिएगा, एक नाम बता रहा हूं, हायाबुसा, एक बाइक का नाम है हायाबुसा, है ना, आप सबने सुना होगा। हायाबुसा जो बाइक है, इसी तरीके से एक मिशन है हायाबुसा मिशन। अब हायाबुसा बाइक जो है वो जापान की है, तो ये मिशन भी जो है वो जापान का है। हायाबुसा मिशन के अंतर्गत भी सेम ऐसा ही किया गया था कि एक उल्का यानी कि एस्ट्रॉइड के ऊपर से कुछ सैंपल जो है वो लेकर पृथ्वी वापस मंगवाए गए, पृथ्वी वापस मंगवाए गए। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण मिशन है, क्योंकि ये उल्का चट्टाने जो हैं वो शुरुआत में, सौरमंडल के शुरुआत के दौर में बन गई थी। इट वर या they were created when the solar system began. जब सोलर सिस्टम का निर्माण हुआ, जब हमारे सौरमंडल का निर्माण हुआ, तो उस समय पर ये उल्काएं बनी थी। तो इनकी जो चट्टाने हैं, इनका जो संरचना है, इनका जो क्रिएशन है, वो हमें पूरे ब्रह्मांड को बनने की शुरुआत या उसको समझने में मदद करेगा। इसीलिए मिशन बहुत महत्वपूर्ण है। हालांकि ये जो सैंपल एकत्रित किए गए हैं ये 2022 तक पृथ्वी पे वापस नहीं आएंगे, तो बहुत लंबा समय लगेगा इसमें भी, बहुत लंबा समय लगने वाला है। चलिए नेक्स्ट पे आ गए हम, अगली चीज पे आ गए हम। हम बात कर रहे हैं क्या है अभी जो न्यूज में चल रहे हैं, परम शिवा या परम शिवाय, परम शक्ति और परम ब्रह्म, ये तीन जो नाम चल रहे हैं ये क्या हैं, ठीक है। परम शिवाय, ठीक है, ये सॉरी यहाँ पे शिव लिख गया है, शिवाय।
परम शिवाय, ठीक है, परम शिवाय, परम शक्ति और परम ब्रह्म, ये क्या हैं? ये क्या सैटेलाइट हैं, क्या ये मिसाइल हैं, क्या ये सुपर कंप्यूटर हैं, या ये जंगी जहाज हैं, वॉरशिप हैं? बताइए कि ये क्या हैं जो अभी हाल ही में न्यूज़ में रहा है। ये वापस साइंस एंड टेक्नोलॉजी का ही क्वेश्चन आया है। एंड साइंस एंड टेक्नोलॉजी में जो अपडेट चल रही होती है, क्योंकि आजकल भारत ने बहुत ज़्यादा उन्नति की है साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, चाहे वो मिसाइल टेक्नोलॉजी को लेकर हो, चाहे वो जहाज़ बनाने को लेकर हो। कल ही हमने न्यूज़ में देखा था आईएनएस कवराती, जो कि एक युद्ध पोत है या फिर युद्ध जहाज़ है, उसका जो है वो कंस्ट्रक्शन, उसका निर्माण जो है वो भारत में पूरी तरीके से हुआ। इसको भारतीय नौसेना को जो है वो सुपुर्द कर दिया गया है। भारतीय सेना अध्यक्ष मुकुंद नरवाने साहब जो हैं, उन्होंने कल इसको भारतीय नौसेना में शामिल किया और तब ये न्यूज़ में बना था। बताइए स्टूडेंट्स की ये परम शिवाय, परम शक्ति और परम ब्रह्म, ये तीन जो नाम आए हैं अभी हाल ही के अंदर, ये किससे जुड़े हुए हैं, क्या चीज़ है ये, बताइए। पार्टिसिपेट करिए तभी मज़ा आएगा। तुक्का मारिए, गेस करिए, क्योंकि एग्जाम में आपको करना होगा, एग्जाम में भी आपको क्वेश्चन के आंसर देने होंगे और क्वेश्चन क्या पता कैसा आए। तो इसीलिए मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा, आप लोगों से सभी से जो है वो कहूंगा कि आप जो है वो मैक्सिमम आंसर करिए, तभी मज़ा आएगा, आप लोगों को भी आइडिया लगेगा। एक बार अपना आंसर तो इनपुट करिए, सही गलत तो मैं आपको बता ही दूंगा कहाँ दिक्कत है, अपना कोई नुकसान तो हो नहीं रहा, नेगेटिव मार्किंग है नहीं। बताइए बताइए, सभी स्टूडेंट जो हैं वो आंसर दीजिए, मज़ा तभी आता है। बिल्कुल सही है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने आंसर दिए हैं, शाबाश, वेरी नाइस, बहुत अच्छे। चलिए, ये है सुपर कंप्यूटर, ध्यान रखिएगा ये है सुपर कंप्यूटर, बिल्कुल सही है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। ये है सुपर कंप्यूटर है, ये सी है इसका आंसर है, बिल्कुल सही है। देखिए आपने सुना भी होगा, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर परम के नाम से ही था। भारत का पहला सुपर कंप्यूटर का नाम क्या था, ये भी एक क्वेश्चन बनता है, तो ध्यान रख लीजिएगा। कई एग्जाम के अंदर जो है वो कंप्यूटर टॉपिक भी रहता है, कई एग्जाम में कंप्यूटर टॉपिक भी रहता है, और जो स्टेट पीसीएस वगैरह के एग्जाम होते हैं उनमें टेक्नोलॉजी, साइंस एंड टेक का टॉपिक रहता है, सूच विज्ञान और प्रौद्योगिकी का जो है वो टॉपिक रहता है। तो प्रौद्योगिकी के अंदर जो है वो परम, नाम ध्यान रखिएगा, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर है, first super computer of India. हाँ, और फिर उसके बाद में इसी के नाम से परम शिवाय, परम शक्ति और परम ब्रह्म, अभी ये हाल ही में न्यूज में रहे हैं क्योंकि इंडिया ने जो है वो शुरू किया है national super computer mission, national super computing mission.
नेशनल सुपर कंप्यूटर मिशन, राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटर मिशन की शुरुआत भारत सरकार ने की है। ये सीडैक नाम से एक संस्था है भारत सरकार की, जो पुणे के अंदर स्थित है। सीडैक पुणे ने इस कार्यक्रम को शुरू किया है, ठीक है। सेंटर फॉर कंप्यूटर एप्लीकेशंस है इसका पूरा फुल फॉर्म, ठीक है। सीडैक जो पुणे में स्थित है उन्होंने ये शुरू किया है। अभी भारत के अंदर बहुत ज़्यादा रिसर्च, शोध होने लग गया है। भारत के अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में फ्लाइट्स वगैरह भेजे जाने लगे हैं, सैटेलाइट लॉन्च किए जाने लगे हैं। दूसरी तरफ भारत के अंदर मौसम भी बहुत ज़्यादा बिगड़ जाता है कभी कभार, तो जो सुपर कंप्यूटर होते हैं उनकी प्रोसेसिंग क्षमता जो है वो आम कंप्यूटर के मुकाबले में कई हजार गुना ज़्यादा होती है। हाँ बिल्कुल सही है, क्वांटम कंप्यूटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। हालांकि मैं इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहता था क्वांटम कंप्यूटर टेक्नोलॉजी, जो साइंस के स्टूडेंट नहीं हैं या जिन्होंने ग्रेजुएशन लेवल में फिजिक्स नहीं पढ़ी है उन लोगों को समझना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, इसलिए क्वांटम टेक्नोलॉजी के बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा। पीयूष आपने जो कमेंट किया है, ठीक है, तो हम क्वांटम टेक्नोलॉजी की बात नहीं करेंगे, पर वैसे समझिएगा सुपर कंप्यूटर क्या होते हैं और उनकी क्या आवश्यकता होती है। अगर मुझे किसी बहुत बड़ी डेटा को, बहुत बड़ी जानकारी को प्रोसेस करना है, यानी कि अगर आपको टू प्लस टू करना है तो मैं इंसान ही काफ़ी है, पर अगर मेरे को टू प्लस टू करना है, फिर उसके बाद उसमें मल्टीप्लाई करना है एक लाख पचास हज़ार तीन सौ बत्तीस रुपये, उसके बाद उसके अंदर फिर एक करोड़ तीन लाख पचास हज़ार पचास रुपये कुछ मल्टीप्लाई करना है, तो इतनी कैलकुलेशन करने को कहूँगा तो आप कहोगे यार कैलकुलेटर दो। अब इसी से एक स्तर और ऊपर जाता हूं और मैं आपसे कहूंगा कि एक सिस्टम है, एक जगह है, एक प्रोसेस है जिसके अंदर अगर मैं बॉल फेंकूंगा तो बॉल कहाँ गिरेगी। जैसा आप क्रिकेट मैच आईपीएल वगैरह होता है तब आप देखते हैं कि उसके अंदर जो बॉल जब गिरती है या बॉल जब ऑफ होती है तो उसके मॉडल दिखाया जाता है कि ये बॉल यहाँ गिरी, इतनी स्पीड से गिरी और ये यहाँ जाकर हिट हुई है। ये जो मॉडल दिखाए जाते हैं ये आप कैलकुलेटर पर तो कर नहीं सकते, तो एक स्तर और ऊपर जाना पड़ेगा आपको, कंप्यूटर पे करना पड़ेगा। कंप्यूटर पे ये चीज आपको कैलकुलेट करके कंप्यूटर बता देगा कि एक बॉल इतनी गति से यहां गिरी है तो वो कहां जाकर हिट होगी, क्या विकेट पे हिट होगी या नहीं होगी। बिल्कुल सही है। अब अगर मुझे और भी बड़ी जानकारी चाहिए, यानी कि पूरे ग्रह पूरे ग्रह पे कहां से कौन सी हवाएं चलती है जिसकी वजह से वायुमंडल का दबाव कितना है, कहां पर है। अब एक जगह नहीं, पूरे पृथ्वी का वायुमंडलीय दबाव एक साथ मौसम के पैटर्न को बनाता है, मौसम के पूरे विज्ञान को बनाता है। अब इतनी सारी जानकारी सिर्फ एक कंप्यूटर तो कर नहीं सकता, तो हमें सुपर कंप्यूटर की आवश्यकता होती है। सुपर कंप्यूटर इतनी सारी जानकारी को लेकर उसको प्रोसेस करते हैं और इसके माध्यम से काफी हद तक यह संभव हो पाता है कि कहां कितनी बरसात होगी, कहां चक्रवात बनेंगे, इन सब चीजों के बारे में जानकारी निकालना, इनको प्रोसेस करना संभव हो पाता है। इसीलिए आज के विज्ञान के हिसाब से जो देश उन्नति करना चाहते हैं उनको सुपर कंप्यूटर की आवश्यकता होती है, क्योंकि रिसर्च वगैरह में बहुत ज्यादा आवश्यक होते हैं। अगर आप रॉकेट लॉन्च करना चाहते हैं तो रॉकेट पांच साल बाद पहुंचेगा मंगल ग्रह पे। अब आप पहले से ही चाहें कि आ, हम कैलकुलेट कर लें कि मंगल ग्रह पे किस तारीख को पहुंचेगा, किस कक्षा में पहुंचेगा, क्योंकि ग्रहों की स्थिति बदलती रहती है। सारी जानकारी एक साथ अगर मैं अपने कंप्यूटर पे जान डाल के करने की कोशिश करूंगा तो उसमें तो हजारों साल लग जाएंगे, तब से उससे पहले तो मंगल ही आ जाएगा। तो इस तरीके से सुपर कंप्यूटर एडवांस जानकारी को प्रोसेस करके बहुत आसान तरीके से वैज्ञानिकों को शोध करने में, रिसर्च करने में हेल्प करते हैं। अब भारत जिस तरीके से सुपर पावर बढ़ने की ओर बढ़ रहा है तो हमें सुपर कंप्यूटरों की आवश्यकता है और इसीलिए ये न्यूज़ आई है। तो इसमें कुछ जानकारी जो मैं आपको देना चाहूंगा, ध्यान रखिएगा। ये जो दोनों, ये जो सुपर कंप्यूटर हैं, ये भारत में पहली बार असेंबल किए गए, हालांकि बनाए नहीं गए हैं पूरी तरीके से, पर भारत में असेंबल किए गए, यानी कि एकत्रित किए गए हैं, भारत में संकलित किए गए हैं और इनको नाम दिया गया है परम शिवाय। ठीक है, फर्स्ट सुपर कंप्यूटर भारत में स्वदेशी रूप से संकलित किया गया पहला सुपर कंप्यूटर है जिसे परम शिवाय कहा गया है। ध्यान रखिएगा, ये जानकारी भी इंपॉर्टेंट है कि कहां स्थापित किया गया है, आईआईटी बनारस। ठीक है, हिंदू विश्वविद्यालय, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय आईआईटी जो है उसमें स्थापित किया गया इसको। इसी तरीके से सिस्टम परम शक्ति और परम ब्रह्म को आईआईटी खड़गपुर और आईआईएससीआर पुणे के अंदर, आईआईएसईआर पुणे के अंदर जो है वो स्थापित किया गया है, जो आप यहाँ पे इंग्लिश में देख सकते हैं और यहाँ पर हिंदी में यही जानकारी जो है वो दी गई है। तो ये भी आपको इंफॉर्मेशन मिल गई कि आपसे ऐसे पूछ ले कि आईआईटी बनारस विश्व हिंदू यूनिवर्सिटी या ऐसा भी पूछ ले तो वहां पे कौन सा कंप्यूटर रखा गया है, परम शिवाय नाम ध्यान रखिएगा। वहीं दूसरी तरफ परम शक्ति जो है वो दिया गया है आईआईटी खड़गपुर को और परम ब्रह्म जो है वो आईआईएसईआर पुणे को दिया गया है, ताकि आगे आने वाले जो हमारे साइंटिस्ट हैं, वैज्ञानिक हैं, जो पढ़ रहे हैं अभी यूनिवर्सिटी में, वो रिसर्च भी कर सकें, शोध भी कर सकें और वो इन टेक्नोलॉजी से फैमिलियर हों, उनसे अवगत हों, ताकि भारत को एक परम शक्ति बनने में, एक विश्व शक्ति बनने में सहायता हो। चलिए आगे आ गए हम। बताइए, what is the name of Covid test kit developed by IIT Kharagpur? IIT Kharagpur ने कल कोविड नाइनटीन का एक नया टेस्ट किट जारी किया है, एक टेस्ट किट बनाने की घोषणा की है आईआईटी खड़गपुर ने। अब आईआईटी खड़गपुर वाले स्टूडेंट्स का ये जो टेस्ट किट है अभी वर्तमान में चल रहे टेस्ट किट के मुकाबले में ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इसका फिर से इस्तेमाल हो सकता है, फिर से इस्तेमाल हो सकता है। वहीं दूसरी तरफ आईआईटी खड़गपुर के स्टूडेंट द्वारा विकसित जो टेस्ट किट है इसमें सफलता दर यानी कि टेस्टिंग रेट जो है वो अट्ठानवे परसेंट के आसपास रहेगी और ये सही डिटेक्ट कर पा रहा है सभी कोविड पेशेंट को। वापस टेस्ट हो सकता है तो इसकी कॉस्टिंग लागत कम है, ठीक है, मूल कम है, लागत कम लग रही है इसकी, यानी कि जो संस्थाएं हमारे देश के अंदर टेस्टिंग करती है उनकी लागत ही बहुत ज़्यादा आ जाती है। यही एक समस्या आ रही है अभी कोविड नाइन्टीन के चक्कर में।
तीसरी तरफ इसी लागत के अलावा इसके अंदर एक और चीज जो महत्वपूर्ण आती है वो है इसके लिए किसी भी तरीके की लैब की आवश्यकता नहीं है। इसके लिए लैब के माहौल की, लैब की आवश्यकता नहीं है। वहीं अभी जो वर्तमान के अंदर टेस्ट चलते हैं उन सब टेस्टों के अंदर लेबोरेटरी पूरी तरीके से सेटअप प्रशिक्षित लोगों की आवश्यकता है, जो कि इसके अंदर नहीं है, जिसके माध्यम से ये उम्मीद की जा रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की टेस्टिंग हो पाएगी। ऐसा शुरुआत से कहा जा रहा है कि कोविड नाइन्टीन के चलते हुए टेस्टिंग यानी कि सबसे ज़्यादा लोगों का टेस्ट करना आवश्यक हो गया है, क्योंकि जितने ज़्यादा लोगों को टेस्ट होगा उतने ही ज़्यादा लोगों को हम जो है वो स्क्रीन कर पाएंगे और ये पेंडेमिक अब भारत के अंदर जो है वो कम होता जा रहा है। आपने सुना होगा कोविड नाइन्टीन का पीक पूरा हो चुका है, ओवर हो चुका है। पीक क्या होता है? पीक वो पॉइंट होता है जब सबसे ज्यादा मामले एक्टिव थे। अब भारत के अंदर जो एक्टिव केसेस हैं उसका आंकड़ा जो है वो नीचे आने लग गया है। केसेस की संख्या, एक्टिव केसेस की या सॉरी यानी सक्रिय केसेस की संख्या जो है वो भारत के अंदर अब गिरने लग गई है। तो आप मुझे आंसर बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। क्या इसका आंसर कोविशील्ड है, कोवी प्रो है, कोवी रैप है, या फिर C S C R P C S R है? बताइए क्या आंसर है। बिल्कुल सही है, स्टूडेंट्स ने आंसर दे दिए हैं। आंसर है सी, कोवी रैप। कोवी रैप आईआईटी खड़गपुर द्वारा डेवलप एक नया टेस्ट है, एक नया टेस्ट है जिसके माध्यम से कोविड नाइन्टीन के पेशेंट को जो है वो जांचा जा सकता है कि क्या उसमें कोविड नाइन्टीन की एंटीबॉडीज हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। वहीं दूसरी तरफ आपको एक चीज़ के बारे में और मैं बता देता हूं, जो वर्तमान टेक्नोलॉजी यूज होती है इसका नाम ध्यान रखिएगा, Casper Cas nine, Casper Cas nine technology को ध्यान रखिएगा। Sorry Casper R, Casper Cas nine, C A S nine. ये क्यों अभी न्यूज में है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इस टेक्नोलॉजी के माध्यम से ही कोविड नाइन्टीन का टेस्ट हो पाता है। दूसरी चीज, ये क्यों न्यूज में रहा था, क्योंकि अभी हाल ही के दिन या थोड़े दिन पहले ही कैस्पर कैस नाइन टेक्नोलॉजी के विकास करने के लिए दो वैज्ञानिकों को इस साल का केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार मिला है। तो ये इसीलिए भी न्यूज में है। कैस्पर कैस नाइन टेक्नोलॉजी दो वजहों से न्यूज में है। एक तो कोविड नाइन्टीन का टेस्ट करने के लिए काम में आती है और दूसरी तरफ इस प्रणाली को विकसित करने के लिए जिसके माध्यम से हम किसी भी कोशिका के अंदर पाए जाने वाले डीएनए के टुकड़े कर सकते हैं, उसके अंदर बदलाव कर सकते हैं। इस टेक्नोलॉजी को बनाने के लिए या इस टेक्नोलॉजी को एक तरीके से विकसित करने के लिए, खोजने के लिए जो है दो वैज्ञानिकों, महिला वैज्ञानिकों को इस साल का केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज जो है वो मिला था। तो ये आप लोग भी ध्यान रखिएगा। कैस्पर कैस नाइन टेक्नोलॉजी अगर पूछ ले तो ये क्या है, जीन या डीएनए को बदलने की, डीएनए को काटने की कैंची मान सकते हैं आप इसको एक तरीके से।
चलिए आगे आ गए हैं हम। अगला क्वेश्चन है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं एन के सिंह साहब। ये भी ध्यान रखिएगा, ये भी एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। इन्होंने कल एक किताब लॉन्च की है, कि इन्होंने एक किताब जारी करी है। किताब पे क्वेश्चन आते रहते हैं, किताब पे क्वेश्चन आते रहते हैं, सभी स्टूडेंट्स को पता है, हर एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट होता है कि किताब पे क्वेश्चन आते हैं। तो आप मुझे बताइए कि पंद्रहवें वित्त आयोग के जो अध्यक्ष हैं हमारे एन के सिंह साहब, इनने कौन सी बुक जो है वो कल पब्लिश करी है, कौन सी किताब जो है वो पब्लिश करी है, बताइए इसका आंसर सभी स्टूडेंट्स। यहां पर वित्त आयोग की बात करूंगा मैं आपके आपके समक्ष। वित्त आयोग बहुत महत्वपूर्ण संस्था होती है और वित्त आयोग का क्या काम होता है ये भी मैं हल्का सा समझाने की कोशिश करूंगा आप लोगों को। बाकी हम इसी टॉपिक को, वित्त आयोग को आगे पॉलिटी में भी पढ़ते हैं। पॉलिटी में वित्त आयोग एक महत्वपूर्ण संस्था है और ध्यान रखिएगा पॉलिटी की क्लास होती है अपनी नौ बजे। नौ बजे पॉलिटी की क्लास में हम इस टॉपिक को भी डिस्कस करेंगे आगे चलकर, जब हम संस्थाओं की बात करेंगे, संवैधानिक संस्था, गैर संवैधानिक संस्था क्या होती है, इनकी बात करेंगे, तब इसकी बात करेंगे। तो यहां पर पंद्रहवां वित्त आयोग, फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन, इसके अध्यक्ष हैं एन के सिंह। ध्यान रखिएगा, ये भी नाम याद रखिएगा, ये नाम याद रखने लायक है, सभी स्टूडेंट्स को ये नाम याद होना ही चाहिए। तो एन के सिंह वित्तीय आयोग यानी कि फाइनेंस कमीशन, पंद्रहवां वित्त आयोग जो है उसके अध्यक्ष हैं। इन्होंने कल अपनी जीवनी यानी कि अपनी बायोग्राफी लॉन्च करी और इस किताब का नाम मैं आपसे पूछ रहा हूं, बताइए कि इन्होंने कौन सी किताब जो है वो जारी की है। बहुत सारे स्टूडेंट्स के आंसर आ चुके हैं, बिल्कुल सही है आप लोग। ये जो है वो किताब है पोर्ट्रेट्स ऑफ पावर, बिल्कुल सही है, पोर्ट्रेट्स ऑफ पावर, ठीक है, portraits of power, B answer है इसका, बिल्कुल सही है सभी स्टूडेंट्स के आंसर जिन्होंने बी आंसर दिए हैं, बिल्कुल सही है, ठीक है। पोर्ट्रेट्स ऑफ पावर नाम से किताब जो है वो जारी की है। मैं आपको वित्त आयोग के बारे में कुछ जानकारी बताना चाहूंगा। वर्तमान में पंद्रहवां वित्त आयोग जो है वो लागी, लागू किया है, फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन जो है वो लागू किया गया है, फाइनेंस कमीशन, इसको हिंदी में वित्त आयोग कहा जाता है। वित्त आयोग जो होता है इसका संवैधानिक दर्जा है, क्योंकि ये संविधान के अनुच्छेद 280 के अंतर्गत दिया गया होता है, ठीक है। It is covered under article 280 of the constitution. अब ये एक संवैधानिक संस्था है, यानी कि it is a constitutional body. इसका काम होता है कि सेंटर यानी कि केंद्र के द्वारा, सेंटर यानी कि केंद्र के द्वारा राज्य सरकार को यानी कि स्टेट गवर्नमेंट को जो पैसा दिया जाना है, जो फंड दिए जाने हैं, क्योंकि राज्य सरकार पूरी तरीके से अपने हिसाब से पैसा नहीं इकट्ठा कर सकती है। केंद्र के पास हमेशा ज्यादा पैसा होगा राज्य के मुकाबले में। केंद्र के पास ज्यादा कर वसूलने के साधन है, इनके पास इनकम टैक्स भी होता है यानी कि आयकर भी होता है, इनके अलावा और भी राजस्व तरीके के कर होते हैं। तो केंद्र सरकार जो भी कर एकत्रित करती है उसमें से कुछ हिस्सा उन्हें राज्य सरकारों को देना होता है, क्योंकि राज्य सरकार पूरी तरीके से आत्मनिर्भर नहीं है। हालांकि कुछ विषय राज्य सरकार के आत, या राज्य सरकारों के आत्मनिर्भर विषय हैं, पर पूरी तरीके से नहीं है। अब यहां पर क्या हो जाता है कि कभी कभार इन करों का जो बंटवारा होता है वो कैसे होगा, किस राज्य को, किसी राज्य को, कई कोई राज्य गरीब होते हैं, उन राज्यों को ज्यादा पैसे की आवश्यकता होती है, जैसे बिहार है, है ना, झारखंड है, इन राज्यों के अंदर कुछ इलाके पिछड़े हुए हैं जहां पर राज्य सरकारों को ज्यादा पैसा निवेश करना पड़ता है, तो केंद्र सरकार इन राज्यों को ज्यादा पैसा देगी। अब ये कौन बताएगा कि कितना पैसा देगी, इसके लिए ये संस्था बनाई गई है जिसको वित्त आयोग कहा जाता है, फाइनेंस कमीशन कहा जाता है। फाइनेंस कमीशन यानी कि वित्त आयोग में अभी पंद्रहवां वित्त आयोग चल रहा है और इसके अध्यक्ष एन के सिंह है, जैसा मैंने अभी आपको बताया। बट ये याद रखिएगा कि वित्त आयोग के अध्यक्ष को नियुक्त करते हैं राष्ट्रपति। राष्ट्रपति ही वित्त आयोग के अध्यक्ष को नियुक्त करते हैं। राष्ट्रपति इनको जो है वो चुनते हैं, नियुक्त करते हैं। पंद्रहवां वित्त आयोग तो राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया गया। हालांकि हमारे देश के अंदर जब देश आजाद हुआ था तो उन्नीस सौ इक्यावन के बाद में वित्त आयोग की जगह या वित्त आयोग से ऊपर एक ज्यादा महत्व मिल गया था योजना आयोग को। योजना आयोग, योजना आयोग जो है वो एक गैर संवैधानिक संस्था होते हुए भी वित्त आयोग से ज्यादा शक्तिशाली हो गई थी। अभी हाल ही के अंदर योजना आयोग को समाप्त कर दिया गया है। 2015 के अंदर 1 जनवरी 2015 से वित्त योजना आयोग की जगह ले ली है नीति आयोग ने। नीति आयोग ने, ठीक है। तो नीति आयोग जो है वो भी एक इंपॉर्टेंट संस्था है। तो योजना आयोग, नीति आयोग, ये दोनों संवैधानिक संस्थाएं नहीं है, इनका संविधान में कहीं वर्णन नहीं है। पर ये जो वित्त आयोग है, फाइनेंस कमीशन है, इसका संविधान में वर्णन आता है और इसका नाम जरूर ध्यान रखिएगा, एन के सिंह वर्तमान वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं, जिनकी सिफारिशों के आधार पर ही केंद्र सरकार राज्य सरकार को पैसा आवंटित करती है। और इसी के साथ में, इसी की उपलक्ष्य में राज्य सरकार भी इससे निचले के स्तर पंचायतों को पैसा देती है, पंचायतों को, नगर निकायों को पैसा देती है, और ये देती है राज्य वित्त आयोग की सिफारिशों पे। राज्य वित्त आयोग को जैसे केंद्रीय को राष्ट्रपति नियुक्त करते हैं, राज्य को राज्यपाल करते हैं। ये कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो वित्त आयोग के बारे में है। ये पॉलिटी में भी डिस्कस होने वाली चीज है। हाँ बिल्कुल सही, 243 के अंदर आता है राज्य वित्त आयोग, जबकि केंद्र वित्त आयोग आता है 280 के अंदर, ठीक है। तो इस तरीके से ध्यान रखिएगा, केंद्रीय वित्त आयोग और राज्य वित्त आयोग दोनों अलग अलग हैं। जैसे केंद्रीय चुनाव आयोग और राज्य चुनाव आयोग अलग हैं, उसी तरीके से केंद्रीय वित्त आयोग और केंद्रीय, सॉरी, राज्य वित्त आयोग दोनों अलग हैं। राज्यों का जो वित्त आयोग होता है वो पंचायतों से जुड़ा हुआ है, इसीलिए पंचायतों के अनुच्छेद दो के अंदर दिया हुआ है। वहीं 280 के अंदर जो केंद्रीय वित्त आयोग है, इसका प्रावधान संविधान के बनने के समय से ही था, जबकि दो के अंदर का ये जो प्रावधान आया है, यह आया है तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से। चलिए आगे आ गए हम। बताइए, भारत की पहली किसान रेल सेवा कौन से दो स्टेशनों के बीच में चली है? रेलवे के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वहीं दूसरी तरफ हर ही एग्जाम के हिसाब से क्यों इंपॉर्टेंट है वो भी मैं बता देता हूं, क्योंकि इस साल बजट में, इस साल के बजट में भारत सरकार ने घोषणा की थी कि किसानों की आय को बढ़ाने के लिए, आमदनी को बढ़ाने के लिए किसान रेल जो है वो चलाई जाएंगी। अभी थोड़े दिन पहले, ठीक है, राजस्थान राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष, सॉरी राजस्थान वित्त आयोग के अध्यक्ष का नाम मुझे याद नहीं है, क्योंकि हर स्टेट के वित्त आयोग का मुझे थोड़ा सा मुश्किल होगा नाम याद रखना, पर मैं आपको जो है वो केंद्रीय वित्त आयोग का जरूर बता सकता हूं। वर्तमान में पंद्रहवां है और एन के सिंह है, ध्यान रखिएगा। अच्छा, अब बताइए ये कहां से कहां चले गई है, बहुत इंपॉर्टेंट रहा है ये, अभी न्यूज में है और ये क्वेश्चन आने के बहुत हाई चांसेस हैं। इसको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के तौर पे भी आप मार्क कर सकते हो, क्योंकि जो भी स्टूडेंट्स रेलवे वगैरह के एग्जाम देते हैं, दूसरा और भी एसएससी वगैरह में ये बहुत ज्यादा चांस है इस बार आने के। क्यों? क्योंकि भारत सरकार ने कोविड नाइनटीन के बाद में एक तरीके से किसानों की आय को बढ़ाने के लिए बहुत ज्यादा कोशिश की और इसी मध्य भारत सरकार ने किसान रेल परियोजना शुरू की है। किसान रेल परियोजना के अंतर्गत जो ऐसा सामान है जो जल्दी खराब हो जाता है, जैसे फल फूल सब्जियां आदि, जिनको एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र तक पहुंचाने के लिए जो है वो कोशिश की जाएगी। और वो कौन से दो स्टेशन के बीच में पहली किसान रेल चलाई गई, ध्यान रखिएगा। ये न्यूज में आज क्यों लिया मैंने, क्योंकि कल तीसरी किसान रेल योजना जो है वो शुरू कर दी गई है, तीसरी किसान रेल भारत में चला दी गई। तो तीसरे का तो शायद ना पूछे आपसे, तीसरे का शायद ना पूछे, पर पहले का क्वेश्चन जरूर आ जाएगा, इसीलिए मैं आपसे ये क्वेश्चन कर रहा हूं। बताइए, भारत की पहली किसान रेल सेवा किन दो स्टेशनों के बीच चलाई गई थी, बताइए। कल जो चली है वो भी मैं आपको बता देता हूं, वो चली है आंध्र प्रदेश से लेकर दिल्ली के मध्य, आंध्र प्रदेश से दिल्ली के मध्य। दूसरी भी आंध्र प्रदेश से दिल्ली के मध्य चली थी सेम रूट पर, दूसरी भी आंध्र प्रदेश से दिल्ली के मध्य चली थी सेम रूट पर। अब यहां पर वो अवंतीपुर से चली थी, वो कहां से चली है, अवंतीपुर से दिल्ली। अब यहां पर ध्यान रखिएगा कि ये चली है ए, आंसर है ए। जिन स्टूडेंट्स ने ए आंसर दिया है वो लोग बिल्कुल सही हैं। ये है देवलाली से दानापुर, दानापुर जो है वो है बिहार में और देवलाली है महाराष्ट्र में।
ये है देवलाली महाराष्ट्र में और ये है बिहार में, दानापुर बिहार में। तो ये ध्यान रखिएगा, ये देवलाली से दानापुर याद रखना है आपको, देवलाली से दानापुर ध्यान रखना है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है ये नाम, ध्यान रखिएगा, यही इसका आंसर है। और जो दूसरी और तीसरी, ये भी याद रखना चाहें तो रख सकते हैं, दूसरी और तीसरी किसान रेल जो है वो चलिए अवंतीपुर से दिल्ली, अवंतीपुर से दिल्ली, आंध्र प्रदेश में से दिल्ली चलिए। तो ये ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट न्यूज है, ये सभी एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। ये खास तौर से इंपॉर्टेंट है क्योंकि महिला सुरक्षा भी आजकल काफी ज्यादा न्यूज में चल रही है। अगला क्वेश्चन आपके लिए मैं लेकर आया हूं, which department has started women safety campaign Meri Saheli. मेरी सहेली के नाम से महिला सुरक्षा अभियान किस विभाग द्वारा जो है वो अभी चलाया गया है, लॉन्च किया गया है, ये बताइए। इनमें से कौन सा डिपार्टमेंट है? क्या केंद्रीय रिजर्व पुलिस है, क्या रेलवे सुरक्षा बल है, क्या दिल्ली पुलिस है या सशस्त्र सीमा बल है? प्रतिमयान, सॉरी, ये सीमा, सशस्त्र सीमा बल, सशस्त्र सीमा बल, ठीक है, क्या सशस्त्र सीमा बल है? Central reserve police, railway protection force, Delhi police या सशस्त्र सीमा बल, बताइए किस विभाग ने महिला सुरक्षा अभियान मेरी सहेली शुरू किया है? सभी स्टूडेंट्स जो हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करिए क्योंकि ये बहुत सिंपल छोटे क्वेश्चंस होते हैं जो एसएससी वगैरह में अक्सर आ जाते हैं, हमें इनके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं होती है, तो कम से कम आप लोग थोड़ा सा सोचिए और एलिमिनेट करिए आंसर्स को, सोचिए कि क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है, क्या आ, किसी कारण से आपको लगता है कि यार ये ऑप्शन नहीं हो सकता या ये होगा, बताइए कौन सा होगा, ये कौन से से जुड़ा हो सकता है। ये ये न्यूज़ में है, कल ही न्यूज़ में आया है और इसीलिए मैंने इस क्वेश्चन को रखा है, क्योंकि मैं जैसा कहता हूं हमेशा हम Current Affairs की क्लास में करंट ही टॉपिक डिस्कस करते हैं, हम बासी न्यूज़ नहीं लाते हैं और कोई भी पुराने टॉपिक्स को नहीं उठाते हैं, जो एक दो दिन में न्यूज़ में रहा उसी की बात जो है वो हम करते हैं। तो अब बताइएगा कि किस विभाग ने महिला सुरक्षा अभियान मेरी सहेली शुरू किया है। ऑप्शंस जो हैं वो आपके सामने हैं, केंद्रीय रिजर्व पुलिस, रेलवे सुरक्षा बल, दिल्ली पुलिस है या सशस्त्र सीमा बल है। ठीक है, ये सशस्त्र सीमा बल और केंद्रीय रिजर्व पुलिस ये दोनों अर्धसैनिक बल हैं, जबकि रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स रेलवे की एक अपनी सुरक्षा बल है, दिल्ली पुलिस जो है वो दिल्ली सरकार की पुलिस फोर्स है। तो इसमें आप आंसर बताइए। चलिए बहुत सही है, सभी स्टूडेंट्स के आंसर आने लग गए हमारे पास में। बी इसका सही आंसर है, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। ठीक है, आरपीएफ रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने इस अभियान को शुरू किया है। हम इसके बारे में कुछ जानकारी भी है जो आपको पता होनी चाहिए। Meri Saheli initiative was launched in train number 05955, Dibrugarh से दिल्ली स्पेशल जो ट्रेन चलती है, इसमें अक्टूबर 20, 2020 को सिक्योरिटी महिलाओं पैसेंजर्स की जो सिक्योरिटी है उसको बढ़ावा देने के लिए मेरी सहेली पहल जो आ, महिलाओं की यात्रा के दौरान, ठीक है, या, महिला यात्रियों को सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए 20 अक्टूबर 2020 को ट्रेन नंबर शून्य पाँच नौ पाँच पाँच डिब्रूगढ़ से दिल्ली विशेष ट्रेन में लॉन्च किया गया है। खास तौर से डिब्रूगढ़ दिल्ली वाली जानकारी जो है वो सब एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट नहीं, बट रेलवे वाली के हिसाब से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रेलवे के हिसाब से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पर बाकी एग्जाम के हिसाब से ये इंपॉर्टेंट रहेगा कि मेरी सहेली अगर डायरेक्ट देकर पूछ ले कि किस विभाग ने चालू किया तो रेलवेज, इंडियन रेलवेज का ऑप्शन आ सकता है। तो आपको इसके बारे में थोड़ा सा अवगत रहना, सजग रहना जरूरी है। सतर्क रहिए, सजग रहिए, सावधान रहिए, सावधान इंडिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें। ओके, आज का लास्ट क्वेश्चन जो कि कल की न्यूज से है और थोड़ा सा रिवीजन भी हो जाएगा। आज का लास्ट क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आया हूं और ये महिलाओं के उससे भी जुड़ा हुआ है, न्यूज में है। और कल हमने आज़ाद हिंद सरकार की बात की थी, है ना, मतलब परसों ही न्यूज में था, है तो करंट का ही और एक रिवीजन के हिसाब से भी हो गया, तो मैंने ये क्वेश्चन डाला है। बताइए, who was the head of the women wing of the Indian National Army? निम्नलिखित में से कौन आज़ाद हिंद फौज की महिला विंग की प्रमुख थी? बताइए इसका आंसर। बहुत सिंपल और रिपीटेड क्वेश्चन भी, रिपीटेड क्वेश्चन ही आप ऐसा मान सकते हैं। बहुत सारे एग्जाम्स में ये क्वेश्चन डायरेक्टली आता रहा है और आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। ये भारत के इतिहास में बहुत महत्वपूर्ण नाम रहे चारों ही, पर इसका आंसर क्या है वो बताइए। फिर मैं चारों नामों का थोड़ा थोड़ा सा बैकग्राउंड आप लोगों को दूंगा ताकि आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया लग जाए कि ये कौन है। चारों ही नाम महत्वपूर्ण है, नाम मनगढ़ंत कोई भी नहीं है, चारों ही नाम भारत के लिए महत्वपूर्ण नाम है। पर आप इस सवाल का जवाब दीजिए, बताइए कि कौन है जो आज़ाद हिंद फौज में महिला सेना की अध्यक्ष थी या महिला विंग की अध्यक्ष थी? किसका नाम आएगा यहां पर? आज़ाद हिंद फौज में या आज़ाद हिंद सरकार में इनका महत्वपूर्ण योगदान रहा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की आज़ाद हिंद फौज के अंदर महिलाओं के लिए भी समान जगह थी। वहां पर रानी लक्ष्मीबाई ब्रिगेड का जो है वो सृजन किया गया था या फिर उनका उसका जो है वो निर्माण किया गया था। और इस जो फोर्स थी, इस सेना ने जो है वो भारतीय आज़ाद हिंद फौज के साथ मिलकर सभी जगह पर, सभी फ्रंट पर लड़ाई भी लड़ी। तो महिलाओं के सशक्तिकरण की बात की गई इस समय पे नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा, और इस समय पे बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया है इन लोगों ने, इन सभी महिलाओं ने। चलिए बिल्कुल सही आंसर आ गए हमारे पास में, और आंसर ए है, बिल्कुल सही है आप सभी स्टूडेंट्स। लक्ष्मी सहगल हैं, कैप्टन लक्ष्मी सहगल जो है वो महिला विंग की प्रमुख थी। आंसर है ए। आंसर क्या है? ए। अब मैं अरुणा असफ अली का नाम ध्यान रखिएगा, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान स्वतंत्रता सेनानी है ये, स्वतंत्रता सेनानी है ये।
स्वतंत्रता सेनानी हैं और इन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बहुत महत्वपूर्ण योगदान जो है वो भारत के स्वतंत्रता संग्राम के अंदर दिया था। कांग्रेस की प्रमुख नेता थी अरुणा असफ अली, ठीक है। वहीं कादम्बिनी गांगुली का नाम ध्यान रखिएगा, भारत की पहली महिला ग्रेजुएट, भारत की पहली महिला ग्रेजुएट थी। इन्होंने कलकत्ता से ग्रेजुएशन की और इन्होंने कांग्रेस के तीसरे सत्र के अंदर जो है वो भाषण भी दिया था। भारत की पहली महिला ग्रेजुएट जो है उनका नाम है कादम्बिनी गांगुली, ध्यान रखिएगा। और उषा मेहता ये कांग्रेस कार्यकर्ता थी और इन्हें मुख्य तौर से एक चीज के लिए जाना जाता है, कांग्रेस रेडियो। कांग्रेस रेडियो, जैसे आज की तारीख में अपने पास में एफएम रेडियो चलते हैं, उसी तरीके से आज़ादी के संघर्ष के दौरान एक कांग्रेस रेडियो नाम से एक रेडियो चैनल चलाया जाता था, जिसके माध्यम से जानकारी दी जाती थी लोगों को कि आपको आंदोलन के लिए कहाँ एकत्रित होना है, कहाँ पर जो है वो किसी भी तरीके से एकत्रित ना ही होइए या होइए, किस तरीके से जो जानकारी देनी होती थी वो कांग्रेस रेडियो के माध्यम से दी जाती थी। और इसके लिए जो व्यक्ति जिम्मेदार थी उन्हें उषा मेहता कहा जाता है। उषा मेहता ने जो भारत छोड़ो आंदोलन है उसको सफल बनाने में बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया कांग्रेस रेडियो के माध्यम से। तो ये बात ध्यान रखिए, कांग्रेस रेडियो का नाम ध्यान रखिएगा। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा चाहूंगा आज के लिए, धन्यवाद। और सभी स्टूडेंट्स से निवेदन करूंगा लाइक शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताएं अगर आपको क्लास पसंद आ रही है। और जो है सुबह आठ बजे आ जाइएगा। फिर से वही अनाउंसमेंट कि इकतीस तारीख को पूरे मंथ की मैराथन क्लास रहेगी तीन घंटे की, और उसमें भी अपने फ्रेंड्स को जोड़िए। And thank you.